दोस्तों, आज मैं आपको bataunga whatsapp में Locked Chats को कैसे छुपाते हैं, कैसे hide करते हैं। अगर आपने whatsapp में किसी पर्सनल चैट पर लॉक लगाया है, आपने चैट को hide किया है, तो ऊपर में Locked Chats का ऑप्शन दिखाई देता है। इसका मतलब ये है कि किसी को भी पता चल जाएगा कि आपने किसी पर्सनल प्राइवेट चैट को लॉक कर रखा है। तो ऐसे में अगर आप चाहते हैं Locked Chats को hide करना, छुपाना, तो ऐसा आप कर सकते हैं। इसके बाद किसी को पता ही नहीं चलेगा कि आपने whatsapp में किसी पर्सनल चैट को या किसी पर्सनल ग्रुप को hide कर रखा है या लॉक कर रखा है। तो यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं। पहले एक चैट को हम लॉक करते हैं। आलिया की चैट है, इसको मैंने सिलेक्ट किया, ऊपर में थ्री डॉट पर क्लिक किया, लॉक चैट पर क्लिक किया। यहां पर हम, अ, स्क्रीन लॉक को वेरीफाई करते हैं। चैट जो है लॉक हो गई है और hide भी हो गई है, ठीक है। लेकिन ऊपर में Locked chat का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। अब इसे कैसे hide करेंगे? इसे hide करने के लिए आपको Locked Chats पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड या, अ, फिंगरप्रिंट जो है वो वेरीफाई कर देना है। अब यहाँ पर आप देखेंगे Locked Chats के अंदर जितनी भी चैट और ग्रुप होंगे वो सारे आपको यहाँ पर दिखाई देंगे कुछ इस तरह से, ठीक है। अब बात करते हैं अगर आपको Locked Chats को छुपाना है तो कैसे छुपाएंगे। इसके लिए आपको यहाँ पर ऊपर में थ्री डॉट पर क्लिक करना है। इसके बाद चैट लॉक सेटिंग्स पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी hide Locked Chats, इस पर आपको क्लिक करके सेटिंग को ऑन करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी क्रिएट secret code, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको एक कोड सेट कर देना है, जैसे कि मैं सेट करता हूँ वन टू थ्री फोर, ये मैंने सेट कर दिया। इस तरह से यहाँ पर आप कोई भी कोड सेट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है, जो भी कोड आप यहाँ पर सेट कर रहे हैं आपको कहीं पर लिख कर रख लेना है। बाय चांस अगर आप कोड भूल जाते हैं तो क्या होगा, जितनी भी चैट पर आपने लॉक लगाया है उसके अंदर जितनी भी मीडिया फाइल है और जितनी भी मैसेजेस है वो सारे डिलीट हो जाएंगे। उसके बाद ही Locked chat से चैट बाहर आएगी। इस बात का आपको ध्यान रखना है, कोड आपको भूलना नहीं है, ठीक है। इसके बाद यहां पर आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है, फिर से कोड को एक बार यहां पर कंफर्म करके डन पर क्लिक कर देना है। सेटिंग ऑन हो गई। अब यहां से हम बैक आते हैं, बैक आते हैं तो आप देखेंगे यहां पर Locked Chats का option hide हो गया। स्क्रीन को मैं स्वाइप डाउन करता हूं तो आप देखेंगे तो भी दिखाई नहीं दे रहा है यहां पर। अब यहां पर रिसेंट ऐप से whatsapp को मैंने बंद किया, फिर से ओपन करता हूं तो आप देखेंगे यहां पर Locked Chats का ऑप्शन दिखाई नहीं दे रहा है, यानी कि किसी को पता ही नहीं चलेगा कि मैंने whatsapp के अंदर किसी पर्सनल चैट, किसी पर्सनल ग्रुप को hide कर रखा है, लॉक कर रखा है, किसी को पता ही नहीं चलेगा क्योंकि यहां पर Locked chat का ऑप्शन दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। अब जो चैट आपने लॉक की है, अगर वो बंदा आपको मैसेज करेगा तो आप किस तरह से मैसेज देखेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूं। मैसेज आएंगे इस तरह से नोटिफिकेशन, लेकिन नोटिफिकेशन में पता नहीं चलेगा। यहां पर आप देखेंगे whatsapp वन न्यू मैसेज, यानी कि आपको यह पता चल जाएगा कि जो चैट पर आपने लॉक लगाया है उस चैट पर मैसेज आया है। इस पर आप क्लिक करेंगे चैट डायरेक्ट ओपन नहीं होगी, यहाँ पर आपको कोड इंटर करना होगा या वेरीफाई करना होगा अपना फिंगरप्रिंट, तो चैट अनलॉक हो जाएगी, जैसे कि आप देख सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं जो Locked chat का ऑप्शन है उसे अगर आपको देखना है, उसके अंदर जितनी भी चैट आपने hide की है, लॉक की है, उसे अगर देखना है तो कैसे देखेंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, ऊपर में सर्च बार पर क्लिक करना है और यहाँ पर अपना कोड डायल करना है। जैसे कि मैं डायल करता हूं तो आप देखेंगे यहाँ पर Locked Chats का ऑप्शन आ गया। ठीक है, अगर यहाँ पर आप कोई गलत कोड डालेंगे तो आपको यहाँ पर Locked chat का ऑप्शन दिखाई नहीं देगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो यहां पर आपको राइट कोड डालना है। ठीक है, यहां पर मैंने राइट कोड डाला, अब यहां पर Locked chat का ऑप्शन आ गया। अब यहां पर हम क्लिक करते हैं, अब देखेंगे जो भी चैट हमने लॉक की थी वो यहां पर दिखाई दे रही है, जैसे कि आप देख सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं अगर आप Locked chat को वापस से बाहर लाना चाहते हैं, आप चाहते हैं वापस से Locked chat यहां पर दिखाई दे, तो आप वैसा भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहीं पर आना है, सर्च बार में कोड डायल करना है और यहाँ पर Locked Chats पर क्लिक करना है, ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, चैट लॉक सेटिंग्स पर क्लिक करना है। इसके बाद hide Locked Chats इस सेटिंग को ऑफ कर देना है, कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब इसके बाद बैक आएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर Locked Chats का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। ठीक है, यहाँ पर इस तरह से आप इसे यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं अगर आपने Locked chat को hide कर रखा है और आप कोड भूल गए तो फिर आप चैट को बाहर कैसे निकालेंगे, वो भी मैं आपको बता देता हूं। आपको ऊपर में थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक करना है, यहाँ पर प्राइवेसी पर क्लिक करना है, यहाँ पर सबसे नीचे आना है, यहाँ पर चैट लॉक पर क्लिक करना है। इसके बाद unlock and clear locked chats इस पर क्लिक करना है। इसके बाद अनलॉक एंड क्लियर पर क्लिक करना है। तो इससे क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर आपके मोबाइल का स्क्रीन लॉक आ जाएगा, आपको इसे अनलॉक कर लेना है। तो Locked chat के अंदर जितनी भी चैट आपने लॉक की थी वो बाहर आ जाएगी, लेकिन उसके अंदर जितने भी मैसेजेस थे वो सारे डिलीट हो जाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं सारे डिलीट हो गए हैं। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, कोड आपको भूलना नहीं है। अगर दोस्तों आप WhatsApp पर ही लॉक लगाना चाहते हैं कि WhatsApp इस तरह से कोई ओपन ही ना कर पाए, तो WhatsApp पर आप लॉक लगा सकते हैं बिना किसी ऐप के। इसके लिए आपको ये वाला वीडियो देख लेना है। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना, वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना।